जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FCS vs SPB के बीच जो नेक्स्ट टी टेन मैच होने वाला है विंसी प्रीमियर लीग का उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगा और कुछ इंपॉर्टेंट जीएल रोटेशन, सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे पता चलेगा। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी कि फर्स्ट कमेंट, उस पर आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आप जाइए टेलीग्राम ऐप पे, ये टेलीग्राम ऐप है, ऊपर टॉप में राइट साइड में आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, वहां पे जाकर सर्च कीजिए at the rate CricInformer, at the rate CricInformer search करेंगे, वहां पे आपको दो लाख बावन हज़ार सब्सक्राइबर के आसपास एक चैनल दिखाई देगा CricInformer यूजर नेम से, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। सेम यही यूजर नेम होना चाहिए, ये बात ध्यान दीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं इस मैच की, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। तो देखिए सेम उसी ग्राउंड पे मैच होने वाला, पिच अभी तक यहाँ पे देखिए शॉर्ट बाउंड्रीज रही है, तो अच्छे बल्लेबाज जो हैं वो जरूर स्कोरिंग कर रहे हैं। ओवरऑल आप मान के मान के चल सकते हैं कि एक्स्ट्रा एडवांटेज बल्लेबाजों को है, लेकिन बहुत हाईली बैटिंग फ्रेंडली विकेट जैसा होता है वैसा नहीं है। तो आप मान के चलिए in the vicinity of hundred आप स्कोरिंग देख सकते हैं। यहाँ पे बॉलर्स में पेसर्स को मूवमेंट भी है, स्पिनर्स को थोड़ा बहुत टर्न भी है, और बल्लेबाज जो अच्छे हैं वो most of the time scoring कर रहे हैं और बाउंड्री शॉर्ट है, इसीलिए बल्लेबाजों को एक्स्ट्रा एडवांटेज है इस ग्राउंड पे। अब बात कर लेते हैं एफसीएस टीम के प्रीव्यू की। तो एफसीएस की टीम का प्रदर्शन अभी तक बहुत अच्छा उतना नहीं रहा है, लेकिन लास्ट सीजन इन्होंने थर्ड मतलब कि पॉइंट्स टेबल में फिनिश किया था। उसके पहले शुरुआत के दो सीजन फिसड्डी साबित हुए थे। अगर बात करें इस बार इनके टीम की, तो इनकी टीम इस बार ठीक ठाक दिखाई दे रही है और खासकर इनके पास बॉलिंग ऑप्शंस अच्छे खासे हैं। बात कर लेते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो ये आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, एम बॉल्स एम बास्कोम्बे और सी हेक्सा ओपन करेंगे, उसके बाद C L Roy Williams, Joshua James James Downwell Hector, बाकी सब नीचे आप देख लीजिएगा, वो प्रोबेबल इलेवन इनका होना चाहिए एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में। यहाँ पे जो बैटिंग ऑर्डर में चेंजेज हो सकता है, कीर्तन लेबिया कभी भी ऊपर आ सकते हैं। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे है वो ये है कि कौन कितना बॉलिंग करेगा, क्योंकि इनके पास नंबर ऑफ बॉलर्स बहुत ही ज़्यादा हैं। तो देखिए इनके टीम में तीन ऐसे प्लेयर हैं जो कि खेल चुके हैं, सबसे पहले तो आ, मतलब कि स्टेट टीम से खेल चुके हैं, तो वो तीनों लगभग कंफर्म है कि अच्छा खासा बॉलिंग करेंगे, मतलब कि दो ओवर लगभग कंफर्म है करेंगे। एक तो रे जॉर्डन है, दूसरे प्रेस्टन मैक्सविन है, मैक्सविन इवन सीपीएल भी खेल चुके हैं और उसके अलावा वेस्ट इंडीज ए में भी इनका सिलेक्शन हो चुका है। तो प्रेस्टन मैक्सविन, रे जॉर्डन और जोशुआ जेम्स जो कि वेस्ट इंडीज अंडर नाइनटीन के स्टार प्लेयर रहे थे और उसके अलावा सीपीएल में भी इनका सिलेक्शन हो चुका है। तो ये तीन प्लेयर्स मोस्ट प्रॉब्ली दो दो ओवर कंफर्म करेंगे। तो ये तीन के हो गए छह ओवर, अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड होगा तभी इनके ओवर कम होंगे।
अब जो बचे चार ओवर उसके लिए इनके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन है। जाविद हैरी हैं, राशिद फ्रेडरिक हैं, उसके अलावा कीर्तन लेविया हैं, रिची रिचर्ड्स हैं और सी एल रॉय विलियम्स भी जरूरत पड़ने पे कर लेते हैं। हालांकि इनको bowling team generally left handers के अगेंस्ट ही देती है बॉलिंग, लेकिन इनके टीम में एक और ऑफ ब्रेक गेंदबाज है रिची रिचर्ड्स, इनका भी सेम वही है कि लेफ्ट हैंडर्स आते हैं तो इनको बॉलिंग मिलता है। तो मोस्ट प्रॉब्ली सी एल रॉय विलियम्स से आप ओवर्स ज़्यादा नहीं देखेंगे, मतलब ज़्यादा क्या दो ही ओवर करना है, इनसे मोस्ट प्रॉब्ली आप ओवर्स नहीं देखेंगे। अगर जरूरत पड़ी तो ये रिची रिचर्ड्स को यूज कर सकते हैं। तो मतलब चार बॉलर बचे, उसमें इनको चार ओवर फेंकवाना है, तो ये कभी भी मतलब कंफर्म नहीं है कि इनमें से कौन ज्यादा कर जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें जो बचे चार है उसमें सबसे ज्यादा विकेट टेकिंग कीर्तन लेविया है, उसके बाद राशिद फ्रेडरिक है, फिर आप जावेद हैरी को रखिए, उसके बाद रिची रिचर्ड्स को रखिएगा। तो ये तो हो गया इस टीम का प्रोबेबल इलेवन। डेथ ओवर्स की बात करें तो डेथ ओवर्स रे जॉर्डन और प्रेस्टन मैक्सवीन को करना चाहिए, नहीं तो मैक्सवीन अगर नहीं करेंगे तो जोशुआ जेम्स करेंगे। जोशुआ जेम्स ने पिछले सॉरी हाँ जोशुआ जेम्स ने लास्ट मैच में डेथ ओवर्स में बॉलिंग किया था। टीम कंपोजिशन ये है। अब हम चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस पे। तो सबसे पहले आते हैं मिल्स बॉस्कॉम्बे, जो कि वेस्ट इंडीज टीम से खेल चुके हैं, नेशनल टीम की मैं बात कर रहा हूं। बहुत ही टैलेंटेड बल्लेबाज और यहाँ पे भी टी टेन में छत्तीस का एवरेज है, मस्ट हैव पिक रहेंगे। इवन आपके लिए एक अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन भी हो सकते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा स्कोरिंग करते हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। वीवीएल थ्री में फोर्टी एट के एवरेज से इन्होंने स्कोरिंग किया था। सी हैक्सॉ एवरेज बल्लेबाज है, लेकिन विकेट कीपर कैटेगरी में एकमात्र ऐसे बल्लेबाज हैं जो कि शायद ऊपर बैटिंग करने आएंगे, पिछले मैच में भी ऊपर आए थे, इसीलिए ये आपके लिए विकेट कीपर कैटेगरी में सबसे सेफ चॉइस हो जाते हैं। बल्लेबाज एवरेज है, लेकिन आपको लेना थोड़ा सा मजबूरी रहेगा क्योंकि ऊपर बैटिंग करने आएंगे। सी एल रॉय विलियम्स कुछ खास उतने ऑलराउंडर नहीं है, पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं और जब बॉलिंग कर लेते हैं तो इनका मतलब कि एक उपयोगिता बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ पे इनके पास नंबर ऑफ बॉलर्स बहुत ही ज़्यादा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली बॉलिंग नहीं करेंगे। तो आप एज ए बैटर लीजिए, और बैटर में अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो काफ़ी एवरेज है, तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। लेकिन दिक्कत यह है SPB के टीम के बल्लेबाज काफ़ी नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, तो इसीलिए ये आपके लिए जो मतलब कि जिस साइड पर तीन बल्लेबाज लेना मिनिमम लेना ही लेना है, वहां पे आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं। कभी कभार ही अच्छा खेला हुआ है, नहीं तो most of the time flop रहे हैं, लेकिन टॉप ऑर्डर में आते हैं, इसलिए आपके लिए एक ठीक ठाक पिक अब हो जाते हैं। वैसे इनका टी ट्वेंटी डी में बॉलिंग रिकॉर्ड बढ़िया रहा है, लेकिन यहाँ पे मोस्टली लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट ही बॉलिंग करते हैं, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली रिची रिचर्ड्स को ये टीम शायद यूज करे लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट। उसके बाद आते हैं जोशुआ जेम्स, जो कि बहुत ही टैलेंटेड ऑलराउंडर है, वेस्ट इंडीज ए टीम में भी खेल चुके हैं, वेस्ट इंडीज अंडर नाइनटीन से खेल चुके हैं और सीपीएल में भी इनका सिलेक्शन हो चुका है। मस्ट हैव पिक रहेंगे, अच्छे हिटर हैं, अभी ये खेल रहे थे। इसके अलावा स्पाइस आइसले वाले टूर्नामेंट भी खेल रहे थे, उसमें भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया था। मस्ट हैव पिक रहेंगे, इवन ठीक ठाक कैप्टनसी ऑप्शन भी रहेंगे। दो ओवर लगभग कंफर्म बॉलिंग है, अच्छे हिटर है और अंडर नाइनटीन से बेहतरीन फॉर्म में थे। वो सब स्टैट्स मैंने यहाँ पे नहीं दिया है। पिछले मैच में बत्तीस रन बनाया था और उनतीस पे एक इनका बॉलिंग में परफॉर्मेंस था। कैप्टनसी के ठीक ठाक ऑप्शन होंगे। डाउनवेल हेक्टर एवरेज बल्लेबाज हैं, ज़्यादा ना बैटिंग आती है ना ज़्यादा बॉलिंग आती है, आराम से छोड़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं कीर्तन लेविया, ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। हालांकि जो इनका बॉलिंग है वो काफ़ी एवरेज दिखाई देगा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है stump to stump line length bowling करते हैं और वहाँ पे कई बार बल्लेबाज इनको हिट करने जाते हैं और फिर फंस जाते हैं, उसमें विकेट फेंकने के चांसेस इनके रहते हैं, थोड़ा बहुत चेंज ऑफ पेस करते हैं और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अच्छा हिटिंग भी कर लेते हैं। तो ओवरऑल एक ठीक ठाक पिक आपके टीम में हो जाते हैं। अभी तक का परफॉर्मेंस टी टेन में बढ़िया है, सोलह दशमलव तीन का इनका एवरेज है बैटिंग से और छब्बीस मैचों में बॉलिंग करके चौबीस विकेट लेके गए हैं, विकेट टेकिंग बॉलर माने जाते हैं। लास्ट सीजन भी इन्होंने नौ विकेट लिया था, लेकिन यहाँ पे जो सबसे दिक्कत वाली बात है कि जो बचे चार ओवर हैं उसी में इन लोग को बॉलिंग करना है, तो ऐसा हो सकता है कि केवल एक आध ओवर ही बॉलिंग करें। हालांकि बैटिंग इनकी जनरली आती है, इसीलिए एक ठीक ठाक पिक हो जाते हैं। पिछले मैच में भी सोलह रन किया था और दस में एक विकेट लिया था। रिची रिचर्ड्स प्रेटी एवरेज गेंदबाज हैं, कई बार इनके ओवर्स कट जाते हैं, कभी कभार ही बॉलिंग करते हैं, इसलिए आराम से छोड़ सकते हैं, उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। उसके बाद आते हैं जावेद हैरी, बहुत ही टैलेंटेड गेंदबाज और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं। बस सबसे बड़ी दिक्कत है कि विकेट टेकिंग नहीं है, इसीलिए जीएल में एक आध टीम में ट्राई कीजिएगा, नहीं तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। उसके बाद आते हैं रे जॉर्डन, बहुत ही जबरदस्त गेंदबाज और यकीन मानिए टी टेन में इनका बॉलिंग अगर आप देखेंगे तो इवन केसरिक विलियम से भी ज़्यादा अच्छा इन्होंने टी टेन टूर्नामेंट में यहाँ पे बॉलिंग किया हुआ है, उनसे ज़्यादा इकोनॉमिकल रहते हैं, यॉर्कर्स इनके पास जबरदस्त है और वन फोर्टीज में पेस जनरेट करते हैं, बेहतरीन लाइन लेंथ रहता है। ओवरऑल मस्ट हैव पिक रहेंगे। पिछले मैच में दो विकेट लिया था, हालांकि उतना विकेट टेकिंग ये टी टेन में कभी नहीं रहे हैं, लेकिन इकोनॉमिकल हरदम रहते हैं, ओवरऑल काफी अच्छे पिक रहेंगे। उसके बाद आते हैं Preston McSween, West Indies A team से खेल चुके हैं और अच्छे गेंदबाज हैं, लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं, इवन लास्ट में आके थोड़ा बहुत हिट भी लगा सकते हैं। टी टेन में एक मैच खेला चौदह रन, उसके अलावा पैंतीस पे जीरो इनका परफॉर्मेंस था बॉलिंग से। मेनली अपने पेस बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, लेकिन काफी टैलेंटेड है, स्टेट टीम से खेल चुके हैं और उसके अलावा वेस्ट इंडीज ए में भी सिलेक्शन हो चुका है, तो ये दो पॉइंट याद रखिएगा। और जो तीसरा पॉइंट है कि सीपीएल भी खेल चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, आर फ्रेडरिक, ये काफ़ी टैलेंटेड गेंदबाज माने जाते हैं अगेन, लेकिन इकोनॉमिकल रहते हैं, विकेट टेकिंग उतने नहीं है, प्लस जो बचे चार ओवर हैं उसी में इनको बॉलिंग करना है, तो थोड़ा सा एवरेज पिक ही रहेंगे, आराम से स्मॉल लीग में छोड़ सकते हैं, इनसे ज़्यादा विकेट टेकिंग है उनको ट्राई कीजिए। लाइन लेंथ बहुत ही बढ़िया रहता है, लेकिन विकेट टेकिंग नहीं है। ओजिको विलियम्स मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे, अपने हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, कभी कभार एक आध मैच में चल जाते हैं, नहीं तो उतना कंसिस्टेंट नहीं रहते। अगर खेल जाते हैं तो विकेट कीपर कैटेगरी में आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। Chris Troy Jones most probably नहीं खेलेंगे, आर हिलॉक्स का स्टैट्स ज़्यादा मिला नहीं है। उसके बाद बात करते हैं SPB टीम के preview की, तो SPB टीम कभी टूर्नामेंट की फेवरेट्स हमेशा रहा करती थी। शुरुआत के दो सीजन में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस था, टेबल टॉपर्स भी थे ग्रुप स्टेज में, हालांकि लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं गया, लेकिन टीम अभी भी ठीक ठाक दिखाई दे रही है। सुनील एम्ब्रेस मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे, सुनने में आ रहा है कि शायद पूरे टूर्नामेंट से बाहर हैं इसलिए नहीं खेलेंगे, लेकिन अगर खेलें तो वो ये टीम और मजबूत हो जाएगी। और even first tournament Sunil Ambris ने अपने दम पे इनको जीत दिलाया हुआ था। अब बात कर लेते हैं इनके बैटिंग ऑर्डर की और प्रोबेबल इलेवन की। तो यहाँ पे देखिए पिछले मैच में तीन ओवर का मैच हो गया था, उस, उस कारण ये इन लोगों ने हिटर्स को ऊपर भेजा था। लेकिन इस मैच में हो सकता है कुछ बैटिंग ऑर्डर में चेंजेज हो जाएं, लेकिन टी टेन है तो ऐसा भी कर सकते हैं कि ये हिटर्स को ही ऊपर रहने दें। अगर चेंज होगा तो यही होगा कि कादिर नेड और आर वॉकर तब ऊपर बैटिंग करने आ सकते हैं, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूं। ऐसा भी हो सकता है ये टीम लास्ट मैच का ही बैटिंग ऑर्डर प्रीफर करे। तो इनका जो प्रोबेबल इलेवन होना चाहिए वो बैटिंग ऑर्डर में दिखाई दे रहा है, लेकिन वो कंफर्म नहीं है। रेयान जॉन और बी स्टेपलेटन ने लास्ट मैच में बैटिंग किया था। उसके बाद कादिम एलियन ने है और डी जॉनसन है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि यही चार इनके मेन बॉलर्स भी हैं, चारों ही स्टेट लेवल पे खेल चुके हैं। और जो मतलब कि इवन इसमें से डी जॉनसन ने वेस्ट इंडीज ए से भी खेला हुआ है, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। बाकी इनके पास मतलब कि जो मेन बॉलर्स हैं तो ये शुरुआत के जो चार हैं वही मेन बल्लेबाज भी हैं, मेन बॉलर्स भी हैं, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास देखिए के जोसफ पार्ट टाइम गेंदबाज हैं, कभी कभार कर सकते हैं, नहीं तो डी बार्नम और डी मैकडॉल हैं, मतलब बार्नर और मैकडॉल मोस्ट प्रॉब्ली कुछ ओवर्स बॉलिंग करेंगे और जो बचे दो ओवर हैं मोस्टली इन्हीं के बीच डिवाइड होने वाले हैं। यहाँ पे ये एक बात और ध्यान दीजिएगा कि नंबर पाँच और नंबर छः पे जो मेंशन है आर वाकर, कादिर नेट, ये दोनों कई बार ओपन भी करते हैं, तो अगर टीम चेंज करना चाहे बैटिंग ऑर्डर तो इनको एज एन ओपनर भी भेज सकती है। टीम कंपोजिशन की बात करें तो ये स्क्रीन पे है। अब चलते हैं हम प्लेयर वाइज एनालिसिस पे। तो सबसे पहले आते हैं रेयान जॉन, स्टेट टीम से खेल चुके हैं और बाकी टी टेन भी खेलते रहते हैं, स्पाइस आइसले वाला भी खेल रहे थे। ओवरऑल अच्छे ऑलराउंडर बहुत ज़्यादा तो नहीं बोलेंगे, लेकिन इस लेवल पे ठीक ठाक हैं, हार्ड हिटिंग बल्लेबाजी करते हैं और उसके अलावा बॉलिंग भी अच्छा खासा करेंगे। आप चाहें तो कैप्टनसी ऑप्शन में इनको रख सकते हैं। लास्ट मैच उतना अच्छा नहीं किया था, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये अच्छी हिटिंग कर लेते हैं और उसके अलावा बॉलिंग भी एक से दो ओवर कंफर्म करेंगे, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कैप्टन चाहे तो आप बना सकते हैं। उसके बाद आते हैं बी स्टेपलेटन, मेनली बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कई बार ये अपने बैटिंग से इंप्रेस कर चुके हैं और इसीलिए प्रमोशन भी मिलता है। पिछले मैच में ओपन करने आए थे और वहां पे जबरदस्त हिटिंग किया था। ओवरऑल मस्ट हैव पिक होंगे, इवन कैप्टनसी के भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे। हालांकि बल्लेबाज बहुत भरोसेमंद नहीं है, लेकिन ओवरऑल उन्नीस का इनका टी टेन में एवरेज है और बाईस इनिंग में पच्चीस विकेट ले चुके हैं। विकेट टेकिंग बॉलर माने जाते हैं। पिछले मैच में बॉलिंग नहीं किया था, लेकिन यह कंफर्म है कि बॉलिंग करेंगे। आप चाहें तो कैप्टनसी कैप्टन इनको बना सकते हैं, खासकर जीएल में जरूर बनाइएगा। उसके बाद आते हैं कादिम अली ने, स्टेट टीम से खेल चुके हैं, विकेट टेकिंग बॉलर माने जाते हैं और उसके अलावा हार्ड हिटिंग भी कर लेते हैं। पिछले मैच में भी हिटिंग किया था। ओवरऑल ठीक ठाक कैप्टनसी ऑप्शन ये भी रहेंगे और मोस्ट प्रॉब्ली ऊपर ही बैटिंग करने आएंगे। वैसे स्टेट टीम में ये एज ए बॉलर खेलते हैं, लेकिन यहाँ पे इस लेवल पे हिटिंग कर लेते हैं अच्छा खासा, पिछले मैच में भी दिखाया था। उसके बाद चलते हैं डी जॉनसन, ये वेस्ट इंडीज ए से खेल चुके हैं, बहुत ही बेहतरीन गेंदबाज हैं, लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं और इवन बैटिंग भी कर लेते हैं, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। ओवरऑल मस्ट हैव पिक होंगे और जीएल में आप इनको कैप्टन भी कर लीजिएगा। डेथ में बॉलिंग करते हैं प्लस बैटिंग बैकअप भी देके जाते हैं। फिर आते हैं आर वाकर, एवरेज बल्लेबाज हैं, हालांकि इनका टी टी ट्वेंटी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है, लेकिन टी टेन में उतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं कर पाए, केवल दस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट भी उतना मेंटेन नहीं कर पाए और यहाँ पे कहाँ पे बैटिंग करेंगे वो कंफर्म नहीं है। लास्ट मैच काफ़ी नीचे बैटिंग करने आए थे, इसीलिए उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। प्लस टी टेन का रिकॉर्ड भी बढ़िया नहीं है। अगर आप देख लीजिएगा, अगर एज एन ओपनर आ जाते हैं तब आप रिस्क ले सकते हैं स्मॉल लीग में, जहां पे तीन बैट्समैन लेना मिनिमम है। आगे बढ़ते हैं, कादिर नेट, ये भी हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एक सीजन ये one of the top run scorer में रहे थे और काफी अच्छी बैटिंग किया था, लेकिन उसके बाद फॉर्म इनका फिर से गड़बड़ हो गया था। ओवरऑल बीस दशमलव आठ पाँच का इनका एवरेज है बैटिंग में टी टेन में और स्ट्राइक रेट डेढ़ सौ के आसपास है। अच्छे हिटर हैं, इंपैक्ट वाले बल्लेबाज हैं, तो ए, जहां पे तीन मिनिमम आपको प्लेयर लेने हैं बैटिंग सेक्शन में, वहां पे ट्राई कर सकते हैं। लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं गया था, केवल बारह का एवरेज था, लेकिन वीपीएल टू में बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में थे, ये बात ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं ए लैचमैन, कुछ खास बल्लेबाज नहीं है, आराम से छोड़ सकते हैं। क्योन जोसेफ, इनको भी टीम ज्यादा मौका नहीं देती, हालांकि टी ट्वेंटी रिकॉर्ड इनका बढ़िया है, बॉलिंग भी करते हैं, लेकिन टी टेन में ज्यादा बॉलिंग इनको मिला नहीं है। सेम एटिकस ब्राउने के साथ भी है, इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन ना यहाँ पे बैटिंग ज्यादा मिलता है ना ही ज्यादा बॉलिंग मिलता है। फिर आते हैं डी बॉर्नम, एवरेज ऑलराउंडर हैं, कभी कभार बॉलिंग मिलता है, आराम से छोड़ सकते हैं। उसके बाद आते हैं डी मैकडॉल, इनका रिकॉर्ड मुझे अच्छा दिखाई दिया वनडे मैचेज का, पांच मुकाबलों में छह विकेट लिया, मुझे ये नहीं मालूम है स्पिनर है कि पेसर है, लेकिन बॉलिंग करने के चांसेज इनके रहेंगे अगर खेलते हैं तो, लेकिन अभी देख लीजिए बॉलिंग मिलता है कि नहीं, आराम से छोड़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं के स्प्रिंगर, इनका रिकॉर्ड बहुत ही जबरदस्त है, हालांकि ये टीम में नहीं थे पिछले मैच में, लेकिन अगर खेल गए तो आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। उसका रीजन है कि तेईस मैचों में इन्होंने बॉलिंग भी किया हुआ है सत्रह मैचेज में, और प्लस बैटिंग भी ठीक ठाक किया हुआ है, तो इनको जीएल में एक आध टीम में आप ट्राई कर सकते हैं, गेम चेंजर आपके लिए हो सकते हैं, हालांकि रिकॉर्ड उतना इंप्रेसिव नहीं रहा है। फिर आते हैं सुनील एम्ब्रिस, अगर खेल गए तो मस्ट हैव पिक होंगे, उसका रीजन है दो ओवर कंफर्म बॉलिंग करते हैं, हालांकि सुनने में आ रहा है कि ये टूर्नामेंट में नहीं खेलने वाले हैं, लेकिन अगर खेले तो टूर्नामेंट के बेस्ट बल्लेबाज हैं, ये जान लीजिएगा। इक्यावन का एवरेज है इनका टी ट्वेंटी डी में अगर देखेंगे, और उसके अलावा बॉलिंग भी बेहतरीन करते हैं यहाँ पे, तो ये बात ध्यान दीजिएगा, कैप्टनसी के सबसे सेफ चॉइस हो जाएंगे अगर ये खेलते हैं तो। तो दोस्तों dream11 team की बात कर लेते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। बस ये ध्यान दीजिएगा कि कौन से सेक्शन में कौन इंपॉर्टेंट पिक होगा इस मैच में, ये मैं गारंटी देता हूं एक दो चेंजेज प्लस सीबीसी रोटेशन में आपकी जीएल कंफर्म आने वाली है, तो इसलिए रोटेशन जरूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में ज़्यादा सोचना नहीं है, जोसेफ काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, लैचमैन भी, हेक्सा पिछले मैच में टॉप ऑर्डर में आए थे इसीलिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। ओजिको विलियम्स हेक्सा से ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज है, अगर खेल गए तो ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं तो एम्ब्रेस मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे, तो यहाँ पे बसते जो हैं जो टॉप ऑर्डर में आने वाले हैं, एक तो सीएल रॉय विलियम्स हैं, हालांकि बहुत अच्छे बल्लेबाज नहीं है लेकिन मजबूरी आपको लेना पड़ेगा। सेम कादिर नेट के साथ भी है, लेकिन नेट ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, हालांकि टीम ने काफ़ी नीचे पिछले मैच में भेजा था, मतलब भेजा क्या था, बैटिंग ही नहीं आई थी, लेकिन ये टॉप ऑर्डर में आने के इनके चांसेज रहते हैं और इंपैक्ट वाले बल्लेबाज हैं, इसलिए इनको मैंने कवर किया हुआ है। डॉनवेल हेक्टर आराम से छोड़ सकते हैं। नीचे एम बसकॉम्बे, ये आपके डिफॉल्ट पिक होने वाले। एक ही बल्लेबाज यहाँ पे अच्छे हैं जिनको लेना चाहिए, वो यही है। बाकी सारे साइड्स पे आप ऊपर के दोनों को छोड़ के बॉलर्स और ऑलराउंडर्स को अपने टीम में भर सकते हैं। अभी के लिए मैंने बास्कॉम्बे, विलियम्स और कादिर नेट को लिया हुआ है। जो लोग रिस्क लेना चाहें वॉकर को ले सकते हैं। टी टेन रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, लेकिन पिछले मैच में ये नेट के ऊपर आए थे, भले ही रिकॉर्ड खराब हो, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। आप चाहें तो ये मतलब रोटेशन कर सकते हैं, नेट के जगह आप वॉकर को ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स में चलते हैं तो यहाँ पे आपके पास दो अच्छे ऑप्शन है, एक जोसुआ जेम्स जो कि जो मस्ट है पिक है, दूसरे हैं कीर्तन लेविया जो कि बॉलिंग एक ओवर तो लगभग कंफर्म है, इवन दो भी कर सकते हैं, प्लस बैटिंग से भी ये आपको पॉइंट दिला सकते हैं। एक बढ़िया पिक रहेंगे। हालांकि मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया है, नहीं तो एकदम कॉमन टीम होने के चांसेज है, तो मैंने इनको नहीं लिया हुआ है, आप ले सकते हैं। स्मॉल लीग में अच्छे पिक होंगे। नीचे रिची रिचर्ड्स, भले ही सिलेक्शन ज़्यादा हो लेकिन उतने अच्छे पिक नहीं होते। नीचे चलेंगे तो डी मैकडॉल, ये भी कुछ खास पिक नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, जॉनसन मस्ट have pick होंगे, स्टेपलेटन मस्ट have pick होंगे, फ्रेडरिक बहुत ही टैलेंटेड गेंदबाज, लेकिन विकेट टेकिंग नहीं है, इसलिए जीएल में एक आध टीम में ट्राई कीजिएगा। रे जॉर्डन मस्ट have pick होंगे, पीटर मैक्सविन ये इंपॉर्टेंट पिक होंगे, काफी टैलेंटेड गेंदबाज हैं, विकेट टेकिंग बॉलर हैं और उसके अलावा बैटिंग बैकअप भी दे सकते हैं, लेकिन बैटिंग काफी नीचे आने वाला है। अगर आपको लेविया को लेना है तो मैक्सविन के जगह लीजिएगा। मैक्सविन मेरे ट्रम्प कार्ड होने वाले हैं, इनका दो ओवर लगभग कंफर्म है। उसके बाद आते हैं रेयान जॉन, बैटिंग भी करेंगे बॉलिंग भी करेंगे, इसीलिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। जीएल में कैप्टन कर दीजिएगा, ओपन आ रहे हैं, प्लस बॉलिंग दो ओवर लगभग कंफर्म है, इसलिए अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन जीएल में रहेंगे। जावेद हैरी अगेन टैलेंटेड गेंदबाज, लेकिन विकेट टेकिंग नहीं है, इसीलिए आराम से छोड़ सकते हैं। कादिर एलियन ने मस्ट have pick होंगे, इवन ठीक ठाक कैप्टनसी ऑप्शन भी होंगे, हिटिंग अच्छा कर लेते हैं, प्लस बॉलिंग भी करेंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो देखिए कैप्टन में जोशुआ जेम्स थोड़ा ज़्यादा सेफ है, तो इनको मैंने कैप्टन किया। वीसी के लिए मैं थोड़ा सा, मुझे समझ में नहीं आ रहा है किसको करूं। देखिए मिल्स बॉस्कॉम्बे अच्छे ऑप्शन है, डी जॉनसन भी ठीक ठाक हैं, पीटर सॉरी के एल एन ए और बी स्टेपलेटन, ये लोग ठीक ठाक ऑप्शन है। इवन आप आर जॉन को भी रख सकते हैं, तो वीसी का रोटेशन आप कर सकते हैं। इवन सी और वीसी का रोटेशन चाहें तो ये जो मैं बता रहा हूँ बास्कॉम्बे, जेम्स, स्टेपलेटन, एल एन ए और आर जॉन, इनके बीच करिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने जेम्स को कैप्टन किया, एल एन ए को वीसी किया हुआ है, लेकिन वीसी आप खुद का रखिएगा, इसमें मैं काफ़ी मुझे मतलब कंफ्यूजन है, तो ये बात ध्यान दीजिएगा। बाकी आप लेबिया को ले सकते हैं मैक्सविन के जगह। मैं मैक्सविन का ये कंफर्म है कि दो ओवर लगभग करना है, इसीलिए मैक्सविन को प्रीफर कर रहा हूँ। तो इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दे, और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।